हे गाइस, मैं हूं Sachin Nigam और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत दिनों बाद thor 4 यानी कि thor love and thunder के कुछ लीक्स एंड कुछ अपडेट्स के बारे में। मैं आज इस वीडियो के अंदर आपको ये भी बताऊंगा कि beta ray bill का जो रोल है वो कौन करने वाला है, साथ साथ थोड़ा सा प्लॉट स्टोरी भी मेरे पास आया है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो एंड तक देखना अगर आप thor के फैन हो तो। And let's begin the video. अब अगर चैनल पे आई गए हो तो सब्सक्राइब करो और आधा काम मत करना, बेल आइकन दबा के ऑल पे जरूर क्लिक करना। सबसे पहले इस मूवी की रिलीज डेट की बात करें तो हमें जो मूवी देखने को मिलने वाली थी ये 2021 में देखने को मिलने वाली थी, बट अब इसका जो रिलीज डेट है वो चेंज कर दिया गया है। अब नया जो रिलीज डेट है वो डेफिनेटली जो एमसीयू का न्यू शेड्यूल है उसके हिसाब से रखा गया है और मार्वल वाले भी ये चाहते हैं कि इसको एक ऐसे टाइम पर रिलीज किया जाए ताकि लोगों को मूवीज की कमी ना हो। आपको पता है कि 2021 में उनके पास बहुत कुछ आने वाला है, तो 2021 को वो ज़्यादा क्लटर नहीं करना चाहते और ज़्यादा उसमें ही कोई मूवी नहीं भरना चाहते, इसलिए ही इसको थोड़ा सा शिफ्ट किया गया है। अब जो नई रिलीज डेट आई है हमारे सामने वो है हमारी बहुत ही अमेजिंग मई 6 2022, यानी 2022 में, जिसमें लगभग अभी पूरे के पूरे 2 साल पड़े हैं, उसके अंदर हमें देखने को मिलेगी ये 6 मई को। तो बहुत ही अमेजिंग ये डेट है और मेरे ख्याल से कि इन्होंने एक अच्छा डिसीजन लिया है क्योंकि ऑब्वियसली 2021 में तो इतना सब कुछ भर दिया इन्होंने और जो शेड्यूल है वो भी थोड़ा चेंज हो गया है, तो इसलिए जो नई रिलीज डेट है वो काफ़ी अच्छी रखी गई है, जो है मई 6 2022। बात करें इस मूवी के विलन की तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया था, लगभग हम 8-9 महीने से बात कर रहे हैं कि मेरे को ये चीज़ ऑलरेडी पता थी कि इस मूवी के अंदर क्रिश्चियन बेल हमारा विलन होने वाला है और टेसा टॉमसन ने एक इवेंट के अंदर खुद ही बोल दिया था कि Christian Bale is going to be our villain.
Christian Bale is gonna play our villain, which is gonna be fantastic.
लेकिन काफी लोगों की स्पेकुलेशन ये कह रही थी कि ये विलन होने वाला कौन है और मैंने आपको पहले बताया था, अगर आप वो वीडियो में देखोगे जाके तो आपको पता चल जाएगा, मैंने ऑलरेडी बोला था कि होने वाला है गॉर द गॉड बुचर, जिसकी पर्सनल दुश्मनी है सारे के सारे गॉड से। पहले वो गॉड्स में बिलीव करता था लेकिन उसकी फैमिली के बनने के बाद में वो गॉड से बिल्कुल बिलीव नहीं करने लगा और अब वो सारे के सारे गॉड्स को मानना चाहता है, बेसिकली एसगार्डियंस गॉड को मानना चाहता है। और ये कहानी ली गई है क्रेटोस से। अब आप जानते हो क्रेटोस भी गॉड्स को मानना चाहता है, तो इट्स लाइक सेम। तो ये जो रोल होने वाला है गाइस विलन का गॉड द गॉड बुचर का, ये करने वाले हैं हमारे क्रिश्चियन बेल। और सोर्सेज ने ये बताया है कि सिर्फ और सिर्फ ये एक मूवी के लिए साइन अप हुए हैं, यानी कोई बड़ा कमिटमेंट नहीं करना चाहते, आगे फ्यूचर के अंदर शायद वो नहीं देखने को मिले और हमें इसी मूवी के अंदर उनका एंड होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो he is going to be the villain of the Thor love and thunder. आगे अगर बात करें प्लॉट की तो प्लॉट के कुछ छोटे छोटे पॉइंट्स हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं। फर्स्ट ऑफ ऑल, thor एक प्लान बनाता है वापस से एसगार्ड बनाने का। आपको पता है कि एसगार्ड जो है वो अभी धरती पर बसा हुआ है और वो एसगार्ड दोबारा बनना चाहिए। तो thor जो है एक प्लान बनाएगा एसगार्ड को दोबारा बनाने का, जिसके लिए उसको मदद चाहिए होगी हमारी टेसा टॉमसन यानी कि वॉल्करी की। उसके बाद जेन फॉस्टर हमें देखने को मिलेगी जो कि स्वॉर्ड के लिए काम कर रही है। अब आपको पता है कि हमने वांडा विजन के ट्रेलर में अगर आपने देखा होगा तो डार्सी लुइस जो है वो भी स्वॉर्ड के लिए काम कर रही है, तो हो सकता है जेन फॉस्टर भी यहाँ पर स्वॉर्ड के लिए काम करती हुए देखने को मिल सकती है।
तो ये प्लॉट पॉइंट होगा जिसकी वजह से जेन फॉस्टर को इंट्रोड्यूस किया जाएगा। अब मुझे पता है काफी लोग इस बारे में कंफ्यूज है कि थॉर 3 के अंदर यानी थॉर रैग्नारोक के अंदर हमें ये दिखाया गया था कि थॉर का और जेन फॉस्टर का जो ब्रेकअप है वो हो चुका है, तो इसको वो किस तरह से जज करेंगे। तो मेरे ख्याल से मार्वल के जो फोर्थ मूवी आने वाली है thor love and thunder, इसके अंदर वो आराम से आपको बता देंगे कि दोनों का ब्रेकअप किस वजह से हुआ था या फिर उन दोनों का पैचअप अगर होगा तो वो कैसे होने वाला है। तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ इस चीज को देखने के लिए। उसके बाद हमें देखने को मिलता है यहाँ पर लोकी। अब आपको ऑलरेडी पता है कि लोकी के बिना थॉर की कोई मूवी बनाना इंपॉसिबल है। ऑब्वियसली थॉर एक ऐसा कैरेक्टर है जिसको लोग पसंद करते हैं, लेकिन लोकी एक ऐसा विलन है जिसको लोग पसंद करते हैं। मतलब विलन होने के बावजूद भी काफी लोगों का फैन फेवरेट बन चुका है। टॉम हिडलस्टन अभी ऑब्वियसली अपने लोकी का जो शो है वो लाने वाले हैं डिज्नी प्लस पे, और उनका जो कैमियो है या फिर फुल फ्लेज सीन हमें thor 4 के अंदर डेफिनेटली देखने को मिलेगा ही मिलेगा। अब काफी लोग मुझसे कमेंट सेक्शन में ये बोलेंगे कि लोकी आया कहां से। ऑब्वियसली हमें ये पता चलेगा लोकी की सीरीज के अंदर, जो कि 2021 के अंदर हमें देखने को मिलेगी डिज्नी प्लस पे। और हाँ, डिज्नी प्लस का subscription नहीं लिया ना तो लिंक में जाना, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां पे क्लिक करके लेना, एक महीना फ्री मिलेगा आपको। मतलब अगर एक साल का लोगे तो प्लस एक महीना और मिलेगा उसके ऊपर। और हाँ, प्रीमियम subscription लेना है 1500 वाला, हमें वी आई पी वाले से काम नहीं चलेगा। वापस टॉपिक पे आते हैं तो लोकी मल्टीवर्स से आएगा और ये वही वाला लोकी होने वाला है जो कि हमने लोकी की सीरीज में देखना है। मतलब ये वो लोकी नहीं है जिसने सारे के सारे एवेंजर्स के बारे में पता है और जिसने थॉर के साथ में फाइट की थी थॉर रैग्नारोक में। ये एक नया लोकी है जो कि थॉर का दोबारा से दुश्मन बन चुका है। तो यही लोकी हमें देखने को मिलेगा और वो अपने साथ लेकर आएगा एक नया Mjolnir. Yes, Mjolnir is coming back. ये एक डिफरेंट रियलिटी से मियोनियर आएगा, जैसे हमने एवेंजर एंड गेम में देखा था कि मियोनियर अभी भी दूसरी रियलिटी में है, दूसरे टाइम में है। तो इसी तरह से दूसरी रियलिटी से वो मियोनियर को लेकर आएगा और वो मियोनियर जाएगा हमारी जेन फॉस्टर के पास में। ये होने वाला है इस मियोनियर का और लोकी का प्लॉट पॉइंट। बात करें अगर गाइस इस मूवी के अंदर guardians of the galaxy की, तो आपको पता है ऑलरेडी जो चीजें कंफर्म हो चुकी है। मैं आपको क्रिस प्रैट की एक क्लिप दिखाना चाहता हूं जो कि थोड़े दिनों पहले की है और वो टॉम हॉलैंड से बात करते हैं। उसके अंदर उन्होंने खुद ही बता दिया कि मैं guardians of the galaxy 3 का जो सारे के सारे कैरेक्टर है उनके साथ रिटर्न करूंगा हमारे thor 4 यानी thor love and thunder में।
We I've got I've got well I've got um, Guardians uh, coming up uh, next year, and I've got Thor.
Awesome.
Uh, Thor. I'm gonna go be in Thor in Australia. So I'll be traveling to Australia in about a week, and excited to go to a, a country that took the the lockdown very seriously, eradicated the disease, and now are they're fully up and functioning and back to normal.
Cool. Cool. It's back to normal.
So like, I'll go there and maybe go to like a restaurant.
Dude, that'll be so weird though, hey? Like,
Yeah, no.
that'll be so strange. Like, that'll be such a strange experience. I feel like going to a restaurant is so alien now.
I, I know, I know. It, we'll get there though. I think we're gonna get there soon. Um,
But wait a minute, did you just say you're gonna be in Thor?
yeah.
That's so crazy.
What?
Did it? I feel, I feel like no one knew that, bro.
Am I not supposed to say that? No, they knew that. They knew that. I think they knew that. No, they knew that. If they didn't, they know now. Oh shit.
Well, they know now.
Um,
<laughs> I was like, no, Chris, no, don't.
yeah.
<laughs> Um, anyways, listen, man, uh, it's so good to see you. I'm gonna let you get back to sleep. Love you, pal. Thanks for doing this. You're
No.
तो अभी जो कैरेक्टर है जो कि कंफर्म हो चुके हैं वो है क्रिस प्रैट। ये हमें पता है कि डेफिनेटली इस मूवी के अंदर होंगे ही होंगे। जो मेंटिस प्ले करती हैं एक्ट्रेस वो भी कंफर्म हो चुकी हैं, वो भी सेट पे हमें देखने को मिली थी। विन डीजल ऑस्ट्रेलिया पहुंच चुके थे अपना रोल करने के लिए ग्रूट का, और ये सारे के सारे कैरेक्टर आ रहे हैं, तो मैं एज्यूम करूंगा कि रॉकेट यानी ब्रैडली कूपर भी आ सकता है। तो तीन तो ऑलरेडी कंफर्म है, बाकी रॉकेट का भी डेफिनेटली इसके अंदर हो जाएगा एडिशन थोड़े समय के अंदर। तो ये सारे के सारे कैरेक्टर होने वाले हैं गाइस जो guardians of the Galaxy के अंदर से इस मूवी के अंदर रिटर्न कर रहे हैं। पहले मुझे लग रहा था कि guardians of the Galaxy का सिर्फ छोटा सा कैमियो होगा जो कि उसको एसगार्ड पे छोड़ेंगे, मतलब कहीं बड़े प्लैनेट पे छोड़ेंगे, उसके बाद वो अपनी अपनी सेपरेट वेज निकल लेंगे। लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि एक हफ्ते की शूट अगर होने वाली है तो थोड़ा सा बड़ा रोल हो सकता है guardians of the Galaxy का thor 4 के अंदर। लास्ट में अगर बात करें beta ray bill के बारे में तो I know काफी फैंस देखना चाहते हैं beta ray bill को, क्योंकि thor, अ, रैग्नारॉक के अंदर beta ray bill होने वाला था बट वो नहीं हो पाया किसी वजह से। और मार्वल के अंदर जो केविन फाइगी है उनको ये बोला गया था कि आप beta ray bill को बाद में यूज कर सकते हो, और हमारे taika waititi ने बोला था कि beta ray bill को मैं बाद में जरूर यूज करूंगा। तो thor 4 के अंदर हमें beta ray bill का कैरेक्टर देखने को मिलेगा definitely, I am sure about it. और उनको प्ले करने वाले एक्टर कौन है, वो होने वाले हैं रायन गॉसलिंग। जी हाँ, अगर आपने रायन गॉसलिंग को जाना होगा तो बहुत ही अमेजिंग एक्टर है और वो इस मूवी के अंदर beta ray bill का रोल करने वाले हैं एज पर माई सोर्सेस। तो जल्दी गाइस हमारे सामने और भी डिटेल आने वाली है thor 4 को लेकर। अगर आप एक्साइटेड हो thor 4 के बारे में, चैनल को करना सब्सक्राइब। आप क्या देखना चाहते हो thor 4 के अंदर ये मुझे बताना कमेंट सेक्शन के अंदर। डिज्नी प्लस से लेना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां पे क्लिक करके लेना। थोड़ा आपका फायदा थोड़ा मेरा फायदा। Thank you so much for watching this video guys. मैं हूं Sachin Nigam, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो के अंदर। Bye guys, take care, love you all and have a great amazing day.